नमस्कार, आज मैं Dosapremix पाउडर बनाऊंगी। इस प्रीमिक्स पाउडर से आप बहुत जल्दी झटपट डोसा बना सकते हैं। इसके साथ इसके अलावा और बहुत सारे नमकीन भी इस पाउडर से बना सकते हैं। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ एक कप चावल। आप जिस कप में ले रहे हैं चावल उसी कप में आपको लेना है उड़द का दाल एक कप। मतलब आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाह रहे हैं तो जिस कप में आप ले रहे हैं तो ये तीनों चीज़ को, यह है चने का दाल, इसको भी एक कप लेना है। ये तीनों चीज़ को समान मात्रा में लेना है आपको। अभी आप इसको आप चाहें तो अलग अलग धो सकते हैं या फिर एक साथ मिला के भी धो सकते हैं। तो इनको मैंने धो लिया है और अच्छे से धूप में लगभग चार से पाँच घंटे के लिए सुखा दिया था, तो एकदम ये ड्राई हो चुका है। ये देखिए पूरी तरह से सूख गया है। अभी देखिए ये सूख चुका है। इसको आप अच्छे से ड्राई करना है, पूरी तरह से सुखाना है आपको, थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, वरना पाउडर जो बनेगा वो ख़राब हो सकता है, ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। तो अभी ड्राई होने के बाद हम इसको एक ग्राइंडर जार में डाल लेंगे और इसका एक पाउडर बना लेंगे। तो आप दो तीन बार ऐसे चला लीजिए ताकि पाउडर बन जाए। तो इस पाउडर भी अभी इस्तेमाल करने के लायक नहीं है, इसको हमें छानना पड़ेगा। तो इसका फाइन पाउडर निकालना पड़ेगा। तो इसको हम एक छन्नी में छान लेंगे। तो इस पाउडर को आप ऐसे पाउडर बनाने के बाद कोई भी कंटेनर में डाल के आप इसको लगभग एक महीने तक जब चाहे तब इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी देखिए पाउडर बन चुका है और जो भी दरदरा बचा है उसको हम दोबारा पीसेंगे। ये देखिए दरदरा बच गया है, इसको आप एक दो बार ऐसे चला लें और फिर ऐसे पाउडर बना लें।
इस प्रीमिक्स पाउडर से आप बहुत सारे चीज़ बना सकते हैं, जैसे कि ये वाला नमकीन हो गया। तो इसका रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया है रेसिपी का, तो आप वहां जाके लिंक में क्लिक करके इसका रेसिपी देख सकते हैं। अगर डोसा बनाना है तो आप जितना मात्रा में आपको डोसा बनाना है इतना ही पाउडर लेना है। उसके बाद आप पानी डाल के, हल्का गर्म पानी डाल के एक घोल तैयार कर लेना है, जैसे डोसा का घोल बनाते हैं। उसके बाद लगभग दस से पंद्रह मिनट रखा रहने दीजिए। उसके बाद आपके पसंद मुताबिक सब्जी वगैरह या फिर नमक डाल सकते हैं और थोड़ी देर बाद आप डोसा बनाने के लिए बैटर तैयार हो जाएगा।